हाय गाइस, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं alprazolam पॉइंट फाइव tablet के बारे में, जो कि एक तरह का नारकोटिक medicine होता है। जानेंगे इस tablet की संपूर्ण जानकारी, इसकी मोड ऑफ एक्शन के बारे में, इसकी dose क्या होती है, इस कहाँ कहाँ यूज किया जाता है और इसके मेन साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं इस tablet को लेने के बाद। तो सारी जानकारी आज की वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। उससे पहले आपसे गुजारिश है, चैनल पर नया चैनल SUBSCRIBE कर लीजिए और वीडियो को भी एक लाइक कर दीजिए। सबसे पहले बात करें अबाउट alprazolam Tablet के बारे में, तो एक तरह का Benzodiazepines होता है, यानी कि एंटीपायरेटिक, एंटीट्यूसिव, एंटी डिप्रेसेंट जो कैटेगरी की medicine आती है, तो ये भी एक तरह का Benzodiazepine कैटेगरी की medicine है। इसकी जो फेमस ब्रांड नेम आता है xanax के नाम से आपको मिल जाती है, पी फाइजर कंपनी की, जिसमें alprazolam point five M G भी होता है। इसकी वन एम जी, डेढ़ एम जी या फिर टू एम जी में आपको साल्ट भी मार्केट में xanax के नाम से ही आपको मार्केट में मिल जाती है। बात करें इसकी मोड ऑफ एक्शन या फिर मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की, तो जितने भी Benzodiazepines क्लास की medicine होती है वो बाइंड करती हैं गाबा रिसेप्टर, यानी कि GABA gamma amino butyric acid receptor से बाइंड करती हैं, जो कि आपकी ब्रेन में प्रेजेंट होता है। ज़्यादातर medicine इसी रिसेप्टर से बाइंड करती हैं। इमीडिएटेड करती हैं सिनेप्टिक इनहिबिशन, जो कि जैसे एक्शन होता है आपका alprazolam का एंजाइटी डिसऑर्डर में, या फिर कोई पैनिक डिसऑर्डर हो गया, एंजाइटी में आपका इंसोमनिया, एंजाइटी, टेंशन वगैरह आ जाता है, या पैनिक में कोई फियर हो गया, अचानक से अचानक से शॉक लग गया है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर इस tablet को प्रिस्क्राइब करते हैं, जो कि आपके माइंड को रिलैक्स करने का काम करती है। बात करें इसके मेन यूजेज के बारे में, तो इसका सबसे पहला यूज एंजाइटी डिसऑर्डर में किया जाता है, यानी कि एंजाइटी से जुड़ी जो आपको जितनी भी डिसऑर्डर होती हैं उसमें किया जाता है। पैनिक डिसऑर्डर में किया जाता है, यानी कि आपको डर के डिसऑर्डर में किया जाता है। एक्सट्रीम फियर, यानी कि अगर आपको सपने में डर लगता है या फिर शौक आता है या फिर रात में कहीं पे डर लगता है चलने फिरने में, तो उस कंडीशन में भी किया जाता है। इंसोमनिया, एंजाइटी या फिर टेंशन वगैरह होती है तब उस कंडीशन में भी किया जाता है। इसका काम क्या होता है? It works by decreasing abnormal excitement in the brain, यानी कि जो आपको आम ज़िंदगी में नॉर्मल एक्साइटमेंट या एक्टिविटीज़ होती हैं, जब वो एबनॉर्मल होने लगती हैं, कुछ आपको समझ नहीं आता, टेंशन होने लगती है, डर होने लगती है, तो आपके ब्रेन में कुछ केमिकल निकलने लगते हैं, तो इन केमिकल को ब्लॉक करके आपके माइंड को रिलैक्स कर देता है। बात करें इसके dose के बारे में कि इसकी dose क्या ले सकते हैं आप, तो alprazolam zero point five M G की जो tablet आती है, ज़्यादातर डॉक्टर आपको यही पहले प्रिस्क्राइब करते हैं। इसको चौबीस घंटे में एक बार, यानी कि रात को सोते समय दिया जाता है, यानी कि अगर ज़्यादा कंडीशन ख़राब है तो दोनों टाइम दिया जाता है। अगर उससे भी ज़्यादा कंडीशन ख़राब होती है तो वन एम जी या डेढ़ एम जी की देते हैं। इस tablet को लेने से पहले आप अपने डॉक्टर या फिर न्यूरोलॉजिस्ट से ज़रूर इस tablet के बारे में एक बार कंसल्ट कर लीजिएगा।
बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो इस tablet को लेने के बाद आपके शरीर में बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिलते हैं। सबसे पहला है आपका ड्राउजीनेस की प्रॉब्लम हो सकती है, आपको लाइट हेडनेस की प्रॉब्लम हो सकती है, हेडेक की प्रॉब्लम हो सकती है, यानी कि सर में आपके बहुत ज़्यादा दर्द हो सकता है, टायर्डनेस हो सकता है, डिजीनेस, चक्कर वगैरह भी आ सकते हैं इस tablet को जब आप पहली बार यूज करेंगे। इरिटेबिलिटी हो सकती है, टॉकटिवनेस हो सकती है, यानी कि बात करने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, स्लीपीनेस की भी प्रॉब्लम हो सकती है, आपको बहुत ज़्यादा नींद भी आएगी, एक्सट्रीम स्लीप भी हो सकता है, डिफ़िकल्टी इन ब्रीदिंग, आपको सांस में आर टी आई से जुड़ी दिक्कतें हो सकती हैं, कन्फ्यूज़न का प्रॉब्लम हो सकता है, आपका माइंड कन्फ्यूज रह सकता है, ब्लड विजन, आपकी आंखों में थोड़ा दिक्कत आ सकती है, आपको रात में कम दिखाई दे सकता है, या फिर इस tablet के आपको एलर्जिक रिएक्शन हो सकते हैं। तो इस tablet को यूज करने से पहले अपने डॉक्टर या फिर एक क्वालिफाइड न्यूरोलॉजिस्ट से इस tablet के बारे में, इसके dose के बारे में ज़रूर कंसल्ट कर लीजिएगा, तभी यूज़ कीजिएगा। तो यह था alprazolam point five M G tablet, जो कि xanax के नाम से आपको मिल जाती है। तो इस tablet को लेने से पहले आप क्वालिफाइड डॉक्टर या फिर क्वालिफाइड न्यूरोलॉजिस्ट से एक बार ज़रूर सलाह लीजिएगा। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी SUBSCRIBE करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।